तो आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे भारत में पसपालन की वर्तवान इस्थित ये वीडियो किन-किन लोगों के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा ये सबसे बड़ी बात है देखो जो लोग इंटरेंस एक्जाम के तयारी कर रहे हैं वो चाहिए आइसी आर विचू लोगों के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है वर अगर अपनी जानकारी के लिए अगर वो पढ़ना चाहते हैं तो कमसे हम ये बात तो पता होने चाहिए कि हमारे एगरी कल्चर में इनिवल हस्वेंटी मतलब क्रिस्पालन की क्या इस्ते थे हमारे देश में तो इसके लिए लोग भी पढ़ सकते हैं तो इस्टार्ट करते हैं सबसे पहला हमारा पॉइंट आता है एंडवल एस ओ के अरसठवे दौर के सरवेचण के अनुसार 16.44 मिलियन लोग पसुपालन मिस्रित खेजती तथा मतसेन संबंदिक गत्विदियों में सनलंगन है मतस खेती देखो यह नहां पर सबसे पहला इसमें पॉइंट आता है एंडवल एसो होता क्या है यह जान लेजिए इसकी दोस्तों फुलपाम होती है नेशनल सेंपल सर्वे ऑफिस क्या होती है दोस्तों नेशनल सेंपल सर्वे ऑफिस अगर हम इसकी हिंदी में बात करें तो राष्टी नमूना स तो उसमें यह देखा गया कि 16.44 मिलियन लोग पसु पालन मतलब दोस्तों एनिमल असवेंडरी मतलब पसु को पाल रहे हैं और मिसरित खेती मिसरित खेती का मतलब दोस्तों क्या होता है देखो जो दोस्तों खेती और उसके साथ में जिसे मुर्गी पालन हो गया या दोस्तों गाय पालन या मतलब डेरी हो गया इसे बोल सकते हैं किसी भी कार को कर रहे हो ठीक है उसको अलग से ठीक है तो उसको क्या बोल दिया जाता है मिसरित खेती कहा जाता है खेती के साथ साथ दूसरा कोई कार करने को दोस्तों मिसरित खेती कहा जाता है यह वाद याद रखना ठीक अंसदान करता है अब दोस्तों सबसे पहले बात आती है कि GDP की फुल फार्म क्या होती ये कोश्चन हो सकता है हो नहीं सकता है एक सर पूँच भी लिया जाता यूपी काईटन में तो ये कोश्चन आ भी सकता है इस GDP की full farm क्या होती है तो gross क्या होती है gross domestic product होती है अगर इसकी हिंदियें बात करें तो सकल घरेलू उत्पादन बोला जाता है ठीक है इतनी बात समझ में आगई तो आगे बढ़ते हैं GDP में अगर इसकी बात की जाए तो कुल 4% है तथा अगर हम क्रिस की बात करें ठीक है अगर क्रिस की बात करें वैसे कितनी है तो 4% ही है लेकिन क्रिस में GDP का कितना अंसदान है तो 25% है याद रखना तो next अपने point की बात कर लेते हैं भारत पालतो पसों की सबसे बड़ी संख्या वाले देसों में से एक है ठीक जितने भी हमारे देस है ठीक उनमें से हमारा भी भारत देस है एक माना जाता है पसों पादन में ओके निश्ट बात कर लेते हैं केबल 2014-15 में उत्पादी दूद का मूल 4.92 लाख करोड रुपए तथा जो चावल तथा गेहु कुल संयुक्त मूल 3.6 लाख करोड रुपए से अधिक था अब देखो यहाँ पर क्या है कि उत्पादी दूद का मूल कितना हुआ था ठीक 2014-15 में 4.92 लाख करोड रुपए का लेकिन चावल तथा गेहु से कुल संयुक्त मूल कितना मिला था 3.6 लाख करोड रुपए तो देख पा रहा हो दोस्तों कितना अंतर है आसा करता हूँ अब तो किलियर हो गया होगा कि जो हमारा पसपालन है उस सेक्टर से जादा इंकम मिली है अपेच्छक्रत गेहुदान से तो नेक्ट बात कर लेते हैं उत्पादन संबंदी आकड़े कौन कौन से उत्पादन सं इंपोर्टेंट उनके वारे में बात की जाएगी ठीक है सबसे पहले इसमें आता है दुख दूदपादन 2016-17 में 165.4.010 के दुख दूदपादन के साथ भारत विशु का सबसे बड़ा दुख दूदपादत तथा यहां प्रतिव्यक्ति दूद उत्पादकता 355 ग्राम प्रतिदिन है देखो को दोस्तों यहां से कोश्चन बस दो ही बनेंगे कौन कौन से बनेंगे पहला तो बनेगा कि 2017 में मलगों 2016-17 में कितने मिलियन टन कर दूदपादन हुआ था तो आप लोगों को आसा करता हूं समझ में आ गया होगा 165.4 मिलियन टन दूदपादन कि प्रतिवेक्ति कितना दूद उत्पादन हुआ हो रहा है अब प्रतिवेक्ति का मतलब जो लोग जॉब कर रहा है वो दूद उत्पादन नहीं कर रहा है लेकिन एक एवरेज लगाया जाता कि प्रतिवेक्ति कितना दूद उत्पादन कर रहा है तो दोस्तों 355 ग्राम प्र तो अंडा उत्पादन में 88.1 अरब प्रतिव्यक्ति उपलब दता है अद देखो प्रतिव्यक्ति की अनुसार यहां पर भी देखा गया तो प्रतिव्यक्ति का मतलब यह नहीं है कि हर व्यक्ति अंडा उत्पादन करवा रहा है मुर्गी पालन करके ऐसा नहीं है लेकिन एव 200.5 million kg मतलब 5718 पी बात किया तो उनुत पादन में जो भारत देश की योगदान रहा है तो 33.5 million kg ठीक अगर माश उत्कादन की बात करें 2015-16 में तो 7 million ton रहा है ठीक है उनुत पादन की आगर हम पिर से बात करें तो 2017 आपम 18 में अब यहाँ पे भी वही सेम लिखा हुआ है कि 33.5 मिलियन किलोगराम रहा है मास उत्पादन 7 मिलियन टन रहा है दो बार लिखा है लेकिन कोई बात नहीं है मतलब समझ में आना चाहिए यह सिंपल सी बात है तो दोस्तों अपने हम नेक्ष्ट पॉइंट की बात करें तो मत्स उत्पादन मतलब फिसरीज के बारे में बात की जाएगी कि कितना कितना इसमें उत्पादन मिला है अगर हम बात करें या मीठे जलकी मचलियों का भी सबसे बड़ा उत्पादक रहा है मीठे जल की जो इतनी भी मचलियां उनका भी बहुत जादा योगदान भारत देश में रहा है 2016-17 में 108 लाख टन समुदरी मचलियों तथा 17 लाख टन मीठे जल की मचलियां तथा उत्पादन दर्जी किया गया है अब देखो 108 लाख टन जो समुदरी मचलियों से हमको प्राप्ति मिली उत्पादन मिला है और जो 17 लाख टन था वो मीठे जल की जो मचलिया उनसे हमको उत्पादन मिला है ठीक है बड़ी तट्रेखा के करण भारत में मत्स उत्पादन की उच्छ संभावना है ठीक है संभावना बढ़ते ही जा रही है क्योंकि दूसरे इस्थान पर भारत आता है दूसरे इस्थान पर होना बहुत बड़ी बात होती है आसा करता हूं समझ में आया होगा नेक्स्ट बात कर लेते हैं भारत बिस्स में भैसों की संख्या में पर्थमिस्थान है अगर हम भारत की बात करें तो भैसों की संख्या में ये पर्थमिस्थान लगता है 56.7% भैसे लगबग पूरे भारत देश में पाई जाती है ठीक है अगर दोस्तों हम मवेशियों की बात करें तो कुल संख्या में दुती स्थान है बकरियों की संख्या में भी दूती स्थान है भेड़ों की संख्या में भी सुमें तरती स्थान है जो मारे ममेसी पसू होते हैं उनका जो भारत देश में दूसरा स्थान है ठीक है भकरियों का भी दूसरा स्थान है और दोस्तों जो भेड़े होती हैं इनका तरती स्थान है थैंक यू फॉर वाचिंग